इस वीडियो में मैंने Miscellaneous Exercise है उसके सॉल्यूशन प्रोवाइड करे हैं। चैप्टर कौन सा है? Limits and derivative. क्लास कौन सी है? इलेवेंथ। अच्छा, बड़ा लेंथी हो रहा था तो मैंने क्या करा, इस वीडियो में ना वन से लेके फिफ्टीन तक के सॉल्यूशन प्रोवाइड करे हैं, तो इसको मैं कहूँगा तो पार्ट वन कह सकता हूँ। इसके जस्ट बाद जो वीडियो अपलोड करा है ना, उसमें मैंने क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से लेके थर्टी तक का करा है। तो पहले टिल फिफ्टीन के सॉल्यूशन आपसे डिस्कस करता हूँ। चलिए पहला ही क्वेश्चन ले लेता हूं। देखिए हमसे कह रहा है कि ये डेरिवेटिव निकालो, लेकिन इसने पता क्या कह रहा है, यूजिंग फर्स्ट प्रिंसिपल। आप सबको पता है ये मुझे जो दे रखा है ना क्वेश्चन में वो एफ एक्स है, यानी कि माइनस एक्स दे रखा है। और फर्स्ट प्रिंसिपल जो है वो आपको पता है ये वाला फार्मूला जो है वो फर्स्ट प्रिंसिपल का होता है। बट मैं आपको इस प्रिंसिपल की वैल्यू पुट करने से पहले ना एक सजेशन दूंगा। पहले रफ साइड में ना आप ये निकाल के देख लीजिए कि माइनस एक्स का अगर आप डेरिवेटिव निकालोगे तो आता कितना है। भाई ये डायरेक्ट वाले मेथड से तो माइनस वन आ रहा है, तो यहां भी माइनस वन देना चाहिए जिससे कि गलती ना हो। सर फिर क्या करेंगे हम नेक्स्ट, देखो क्या करने वाले हैं। एफ एक्स मुझे यहां पुट करना है, वो मिल गया। मुझे एफ एक्स एक्स यानी कि इसकी वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी। ये एक्स प्लस एच का मीनिंग है, जहां जहां पे x है ना उसकी जगह पे x plus H put कर दो। अब मैं ये डेरिवेटिव, आप सबको पता है एफ डैश एक्स तो डेरिवेटिव तो होता है, तो एफ डैश एक्स में यानी कि फार्मूला में पुट करता हूं। लिमिट बिल्कुल ठीक है, यहां पे मैंने लिख दिया limit h tends to zero, इसकी जगह पे लिखा ये वाला माइनस एक्स प्लस में एच, बिल्कुल ठीक है। एफ एक्स की जगह पे मैंने लिखा जो मेरा क्वेश्चन में दे रखा है, यानी कि माइनस ऑफ माइनस एक्स, और आप नोट करो नीचे आ गया एच, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो limit h tends to zero, अगर ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस का x और ये भी नेगेटिव हो जाएगा और लेकिन ये पॉजिटिव हो जाएगा, और यहाँ पे डिनोमिनेटर में मेरे पास h बचा। अब आपने देखा ये तो बड़ा इजी हो गया भाई, ये दोनों तो कैंसिल हो रहे हैं, तो मेरे पास बचा क्या, अगर limit h tends to zero ऊपर माइनस एच नीचे एच, और ये भी अगर आप देखो तो कैंसिल होके क्या बन गया, वन बन गया। तो मुझे माइनस वन की लिमिट निकालनी है एच टेंड्स टू जीरो, तो इसमें तो कोई एच टर्म है ही नहीं, आंसर माइनस वन ही आएगा। ये मेरा आंसर है। अब देखिए क्रॉस चेक करिए, मैं पहले क्या कह रहा था, डायरेक्ट मेथड से भी तो यही आया था। ये एक तरीका है गलती पकड़ने का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन समझाने की कोशिश करता हूं।
ये हमें जो दे रखा है ना वो एक्चुअल में एफ एक्स होता है। तो ये लीजिए मैंने, अच्छा माइनस वन को मैं एक काम करता हूँ, ये मैं इस तरह से ले लेता हूँ, भाई एक्स की पावर नीचे कर दूंगा तो पॉजिटिव हो जाएगा। अब फर्स्ट प्रिंसिपल से निकालने के लिए कह रहा है ये, और फर्स्ट प्रिंसिपल से अगर मुझे इसका डेरिवेटिव निकालना है तो मुझे एक चीज़ और चाहिए, एफ एक्स प्लस एच। तो मैं एफ एक्स प्लस एच निकालूंगा तो ये, ये कहूंगा जहां जहां एक्स है ना उसकी जगह पे मैं एक्स प्लस एच रखूंगा, ठीक है। अब मैं डायरेक्ट से भी एक बार निकाल के देख लेता हूं कि भैया क्या आंसर आता है, फिर वही है। अब आपको पता है माइनस एक्स की पावर माइनस वन है ना, अगर आप डायरेक्ट मेथड से करोगे यानी कि बिना फर्स्ट प्रिंसिपल के, तो माइनस वन बाहर आगे आ जाएगा, ठीक है, और माइनस वन के में से माइनस वन करेंगे और माइनस वन से मल्टीप्लाई भी होगा क्योंकि माइनस एक्स का डेरिवेटिव निकालोगे तो ये बनेगा क्या, ये अगर आप देखो तो माइनस टू बना, तो यहाँ पे माइनस एक्स की पावर माइनस टू बना, ये माइनस वन, यानी कि वन अपॉन एक्स की पावर टू आ रहा है डायरेक्ट से। अब मैं फर्स्ट प्रिंसिपल से चेक करता हूं कि मेरा कितना आता है, ठीक है। अगर आपने नोट करा इन दोनों वैल्यूज को मैं यहां पुट कर देता हूं, तो यहां मैं लाइन लगा देता हूं, कंफ्यूजन नहीं हो। चलिए एफ डैश एक्स निकालते हैं, यानी कि डेरिवेटिव निकालते हैं। Limit h tends to zero, इसकी वैल्यू है यहां से देखिए माइनस वन एक्स प्लस में एच, बिल्कुल ठीक है। फिर माइनस का साइन है एफ एक्स। अब देखिए f x already minus one है तो यहां पे मैं माइनस वन इस तरह से लिख देता हूं, डिवाइडेड बाई एच करता हूं, तो ये वाला तो माइनस और माइनस प्लस बन जाएगा। तो मैं इसमें डायरेक्ट में एलसीएम भी ले लेता हूं जिससे कि दिक्कत ना हो। सर एलसीएम कैसे लोगे आप? इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा x और x plus में h, ठीक है, और ये डिनोमिनेटर है ना वो इसी के साथ लिखा जाएगा। बात एक ऐसा है, आपको समझ कैसे सर, भाई वन बाई टू और वन बाई थ्री है, इसके नीचे अगर फाइव है तो मैं ऐसे लिख सकता हूं कि इन दोनों का तो एलसीएम जो आया ना वो आ जाएगा टू बाई थ्री और थ्री माइनस टू, और ये फाइव बाई वन है तो ये देखा जाए तो वन बाई फाइव यानी कि इसके साथ ही आ जाता है। चलिए ये हो गया प्लस, तो ठीक है। अब ये जो x है ना ये यहां माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस एक्स, और x प्लस एच से पहले प्लस आ गया तो यहां पे ये x प्लस एच आ गया, ठीक है। अब कट करना समझाता हूं आपको, अगर आपको समझ में आता है तो देखिए कैसे, माइनस से माइनस कट करा, ठीक है। ऊपर मेरा डिनोमिनेटर में देखिए क्या बचते हैं, यहां तो लिख देता हूं limit s tends to zero न्यूमरेटर में ये बचा, डिनोमिनेटर में x plus H और मल्टीप्लाई बाई h है, तो ये दोनों h भी कैंसिल हो सकते हैं। लीजिए कर दिया कैंसिल, ऊपर वन बचा। अब मैं जहां जहां x है वहां तो, तो पुट कर नहीं सकता, h की वैल्यू पुट कर सकता हूं, तो ये बन जाएगा one x as it is, x plus में जीरो। भाई मैंने क्या करा, जहां जहां h है वहां जीरो पुट करा, ये value one by x square आया। डायरेक्ट मेथड से भी तो वन बाई एक्स स्क्वेयर आ रहा था, तो आपने नोट करा दोनों से आंसर सेम आ रहा है, यानी कि मैं करेक्ट कर रहा हूं। इसका एक क्वेश्चन फर्स्ट प्रिंसिपल का हमेशा आता ही है क्वेश्चन में। चलिए एक और करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट करते हैं। हमें कह रहा है फर्स्ट प्रिंसिपल से निकालो। भैया अगर मैं डायरेक्ट से निकालता ना, पहले तो डायरेक्ट से समझाता हूं, वैसे आंसर का ये रफ में कर लेना। अगर कोई मुझसे पूछे कि भैया साइन एक्स प्लस वन का डेरिवेटिव डायरेक्ट से निकाला तो वो बन जाएगा कोस एक्स प्लस वन, तो मुझे आंसर तो यही मिलने वाला है। सर आप, आप फर्स्ट प्रिंसिपल से कैसे करेंगे, लो बताता हूं। एक्चुअल में फर्स्ट प्रिंसिपल के लिए मुझे ये जो दे रखा है ना, ये तो है एफ एक्स, ठीक है। अब मुझे x प्लस में एच भी चाहिए, तो जहां जहां x है ना वहां वहां पे मैं पुट कर दूंगा x प्लस में h प्लस में वन, ठीक है। अब ये दोनों ये वैल्यू यहां पुट करूंगा तो मेरा डेरिवेटिव फर्स्ट प्रिंसिपल से निकलेगा limit h tends to zero, इसकी वैल्यू मेरे पास ये रही साइन x प्लस में h प्लस में वन माइनस, देखिए इसकी वैल्यू ये रही एफ एक्स, तो जो क्वेश्चन दे रखा था ना वही था साइन x प्लस में वन। अगर आप नोट करो डिनोमिनेटर में इसके है h, लीजिए मैंने लिख दिया। अगर आपने ध्यान दिया ये तो sine C minus C D का फार्मूला लग रहा है। सर कैसे? ऐसा फार्मूला आपने ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा था, क्लियर। तो मैं इस फार्मूले का यूज करने वाला हूं। ये फार्मूला क्या था कि भैया एक बार तो two cos x plus y by two कर दो, एक बार माइनस कर दो। तो इस क्वेश्चन में जहां जहां पे यानी कि ये मेरा x बन गया और ये मेरा y बन गया पूरा, तो यहां लिखूंगा टू कोस आ रखा है ना, तो two cos x plus y, यानी कि इन दोनों को मैं ऐड करने वाला हूं, x प्लस में h प्लस में वन प्लस में x प्लस में वन। क्लियर हुई? इसको मैंने ऐड कर दिया। फिर कहता है साइन के साथ x माइनस वाई, यहां मैंने लिखा माइनस का, तो पहले तो ये लिख लेता हूं x प्लस में h प्लस में वन माइनस का साइन ये लिख लेता हूं, x माइनस हो गया, डन। और डिनोमिनेटर में एज पर फार्मूला h लिखना पड़ेगा, बिल्कुल लिख दिया मैंने। आगे क्या करेंगे, अब मैं कट करना सिखाता हूं आपको। देखिए कट करना कैसे होगा? Minus x minus x cancel, plus one minus one cancel, तो ये और ये x और x to x हो जाएगा। और ये आपको सीधा लिख, चलो नेक्स्ट स्टेप में लिखता हूँ, limit s tends to zero two cos, यहां से बना टू एक्स प्लस में टू प्लस में, ये देखिए वन और वन टू हो गया, प्लस में h और डिवाइडेड बाई टू आएगा। देखिए मैंने यहाँ डिवाइडेड बाई टू नहीं लिखा, बिल्कुल लिखना चाहिए था, ये डिवाइडेड बाई टू आएगा और यहाँ पे भी डिवाइडेड बाई टू आएगा, तो इसके नीचे टू लिखा। और सिमिलरली साइन अगर आप देखो तो एच बाई टू आएगा और इन दोनों के नीचे मेरा एच है। अगर आप नोट करें, हमने स्टैंडर्ड लिमिट पढ़ी थी सर, क्या थी? ये वाला इसके साथ अगर नीचे लिख देता हूं, लेकिन ये टू बनाना पड़ेगा, लीजिए अलग अलग बना देता हूं। अब मैं अलग अलग लिमिट लगा रहा हूं, इसमें लिमिट लगा रहा हूं। अगर आप नोट करो टू को तो मैं बाहर ले लिया जी, ये ले लिया मैंने, फिर मैंने ले लिया कोस और टू एक्स प्लस में टू प्लस में एच डिवाइडेड बाई टू, यहां पे टू लिखा, और ये जो एच था ना ये मैं इसके साथ लिखने वाला हूं, तो यहां पे मैं लिख दूंगा limit h tends to zero sine h by two, ठीक है। अब ये एच था तो ये वाला एच है ना, इसको मैं इसके नीचे ले आता हूं, क्लियर। तो मैं यहां से इसको हटा देता हूं क्योंकि मुझे इसकी जरूरत नहीं है, नीचे ले आया। अब ये ऐसा मैंने क्यों करा है, अब देखो आपने नोट करा ये तो स्टैंडर्ड लिमिट है, वन दे रही है, ठीक है जी, वन आ गया। इसमें जहां जहां h है अगर मैं जीरो पुट कर दूंगा तो कोस टू एक्स प्लस में टू डिवाइडेड बाई टू और ये इंटू वन हो गया। अब टू कॉमन ले लूंगा तो कोस एक्स प्लस वन बचेगा। ये मेरा आंसर आ गया। अब मैं चेक करता हूं क्या डायरेक्ट से भी यही आ रहा था। बिल्कुल अगर आप नोट करो डायरेक्ट से भी यही आ रहा था। क्लियर हुआ क्वेश्चन? चलिए फोर्थ पार्ट की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में भी ट्रिग्नोमेट्री है। ये जो दे रखा है ये तो मेरा एफ एक्स है, ठीक है, मुझे फर्स्ट प्रिंसिपल से वैल्यू निकालनी है, राइट। दूसरा मुझे क्या है, मुझे इसमें चाहिए एफ एक्स प्लस में एच, यानी कि जहां जहां एक्स है ना वहां मैं पुट कर देता हूं एक्स प्लस में एच माइनस में पाई बाई एट, ठीक है भाई। अब ये दोनों वैल्यू मैं पुट करने वाला हूं इस फर्स्ट प्रिंसिपल के फार्मूले में, तो एफ डैश एक्स जो है ना वो बराबर हो जाएगा मेरा limit h tends to zero, इसकी जगह पे ये वैल्यू पुट करने वाला हूं कोस एक्स प्लस में एच माइनस में पाई बाई एट, ठीक है। एफ एक्स यानी कि मेरी ये वैल्यू माइनस में कोस, अगर आप नोट करो एक्स माइनस में पाई बाई एट, और इन दोनों के नीचे आ जाएगा एच।
अगर आप ध्यान दिया हो, ये भी तो एक फार्मूला बन रहा है cos C minus cos D का। देखो ये फार्मूले की बात कर रहा हूं, इस फार्मूले को अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो ये फार्मूला मैं यूज करने वाला हूं। सर इसमें कैसे आएगा? अगर आपने ध्यान दिया हो cos x minus cos y minus two, यानी कि ये बराबर किसके हो जाएगा, लिमिट तो एज it is लिखना पड़ेगा मुझे, ले लीजिए माइनस का two sine x plus y, यानी कि साइन के साथ इनको ऐड करते हैं, तो मैंने x plus में h minus pi by eight, फिर प्लस में इन दोनों को ऐड करूंगा x minus pi by eight, ठीक है। फिर कहता है sine x minus y two, ये साइन रखा, अच्छा नीचे टू भूल जाता हूं तो पहले ही लिख लेता हूं, ये टू यहां है। फिर साइन यानी कि माइनस करना पड़ेगा, पहले ये लिख लेता हूं x plus में h minus pi by eight minus में x और ये माइनस प्लस का पाई बाई एट बन जाएगा, और इसके नीचे भी मुझे टू लिखना पड़ेगा और उस पूरे के नीचे मुझे h लिखना है। लीजिए मैंने लिख दिया। सर नेक्स्ट क्या करने वाले हो, देखिए मैं कैसे कट कर रहा हूं, ये माइनस का और ये माइनस प्लस का कैंसिल हुआ, ये माइनस और प्लस कैंसिल हुआ, तो यहां से साइन एच बाई टू बना, right, sine h by two ये बना। मैं तो पहले ही ये एच है ना यहां लिख लेता हूं, राइट, और ये टू है ना इसको पहले ही इसके नीचे लिया है, करेक्ट। यहां देखते हैं क्या बनता है, तो यहां पे मेरा बना लिमिट, अलग अलग लिमिट ले लेता हूं। ये अगर आप नोट करो x और x to x हुआ, बिल्कुल ठीक है, तो माइनस का तो साइन रहेगा और ये बन जाएगा साइन टू एक्स। आप बोलो सर टू कहां चला गया, ये वाला टू मैंने इस h के नीचे लिख लिया यहाँ पे, ठीक है, तो टू एक्स आ गया। अब माइनस का पाई बाई एट और माइनस का पाई बाई एट अगर आप नोट करो तो इसको two times pi by eight लिख लिया मैंने, दो बार आया ना, और यहां पे प्लस का एच लिख लिया और डिवाइड बाई मैंने इसको लिख दिया टू, इसके नीचे टू डिवाइड कर दिया। क्लियर हुई बात? ये एच ऑलरेडी मैंने इसकी लिमिट मैं अलग निकाल लेता हूं, बिल्कुल ठीक है। अब आपको तो एक क्वेश्चन ध्यान में आते ही पता लग गया, ये क्या होता है, वन के बराबर होता है, ठीक है। अगर ये वन के बराबर होता है तो लिमिट अप्लाई करते हैं। इसमें मैं जहां जहां पे h है ना वहां पे मैंने पुट कर दिया जीरो, तो टू एक्स माइनस में two into pi by eight, right, और इसके नीचे टू है, डिवाइड करूंगा। अब ये टू कॉमन ले लेता हूं तो माइनस साइन और x minus pi by eight होगा। अब बोलो सर ये टू कहां चला गया? देखिए अगर टू कॉमन लूंगा तो x minus pi by eight नीचे एंगल बनेगा और ये वाला टू नीचे है, तो मैं अगर टू से टू कैंसिल करूंगा तो ये मेरा आंसर आ गया किस केस का, इसका। इसको क्रॉस चेक करने के लिए डायरेक्ट मेथड से मैं अक्सर बच्चों को सजेस्ट करता हूं, इसको डायरेक्ट करके देख लीजिए। अगर कोस का डेरिवेटिव सबको होता है minus sine x minus pi by eight होता है, तो वही डायरेक्ट से भी वही आंसर आ रहा है जो फर्स्ट प्रिंसिपल से आ रहा है। क्लियर हुई बात? चलिए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए सेकंड क्वेश्चन करते हैं। कहते हैं find the derivative of the following function. इसको ना मैं y ले लेता हूं, ये थोड़ा समझाने में आसान रहेगा। आपको लिखना पड़ेगा step differentiating with respect to x, ठीक है। तो ये डिफ्रेंशिएशन y डैश हो गया, और अगर मैं x प्लस ए का करूँगा ना, तो पहले x का करूँगा तो आपको पता होगा भाई x का तो वन होता है, और फिर मैं a का करूँगा तो a तो कांस्टेंट है, तो ये मेरा आ जाएगा वन प्लस में जीरो और आंसर आ गया y। और ये मैंने लिखा ना y डैश, एक्चुअल में ये dy by D x है, शॉर्ट फॉर्म में y डैश लिख देते हैं। क्लियर? चलिए क्वेश्चन थ्री करते हैं। कहते हैं इनको या तो देखिए मैं प्रोडक्ट रूल लगा दूं, एक तरीका है कि प्रोडक्ट रूल लगा दीजिए, दूसरा तरीका ये है कि इनको मल्टीप्लाई कर लीजिए। अगर मान लीजिए मैंने इसको y के बराबर माना है, पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं। चलिए px को मैंने इसके साथ मल्टीप्लाई किया, आई थिंक पोलिनोमियल को मल्टीप्लाई करना आपको आता है, ठीक है। Px को इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो पी एस एक्स हो जाएगा, फिर Q को इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो क्यू आर और नीचे x आ जाएगा, और Q को फिर S के साथ मल्टीप्लाई किया तो क्यू एस आ गया। चलिए अब डेरिवेटिव निकालते हैं, या फिर डेरिवेटिव से पहले मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, ये इन दोनों से कट गया तो ये मेरा पी आर बचा, ठीक है। यहाँ से आ गया पी एस एक्स, और अगर आप नोट करें ये x नीचे है ना, इसको मैं ऊपर ले जाऊंगा तो पावर माइनस वन बन जाएगा और ये क्यू एक्स बन गया। अब मैं डेरिवेटिव लिखाऊंगा differentiating with respect to x. चलिए ठीक है, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे d y by d x हमारा लेफ्ट साइड में आ गया, ये तो कांस्टेंट टर्म है x के कंपेयर में तो जीरो आ गया। अब देखिए x का डिफ्रेंशिएट करूंगा यहाँ पे, पी एस को मैं लिख लूंगा बाहर, और हमें पता है x का डिफ्रेंशिएशन तो वन होता है, ठीक है, ये वन लिखूंगा। यहाँ पे क्यू आर का डिफ्रेंशिएशन कुछ नहीं होगा, ये तो कांस्टेंट है, और मैं फिर किसका डिफ्रेंशिएट करूंगा, x की पावर माइनस वन का, इसका डिफ्रेंशिएशन है वो जीरो आ गया, कांस्टेंट टर्म है, तो बनेगा क्या, ये बन गया वन, तो पी एस इंटू वन, ठीक है, पी एस ही हो गया, ये माइनस वन बाहर आ जाएगा, माइनस वन बाहर आएगा और जो पावर बची उसमें से एक और माइनस करूंगा तो इस तरह का बना। तो इस केस में मेरे पास बना पी एस माइनस में क्यू आर एक्स की पावर माइनस टू, बिल्कुल ठीक है आंसर। ज़्यादा से ज़्यादा आप लिख सकते हो P S minus Q R और एक्स की पावर टू। ये मेरा क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर आया।
अब बोलोगे सर अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं प्रोडक्ट रूल से तो भी ठीक है, बट वो थोड़ा सा आपके लिए लेंथी हो जाएगा। डन। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन फोर देखोगे, इस केस में प्रोडक्ट रूल भी ले सकते हैं। तो अगर मैं इसको y ले लेता हूं तो सीधा लिख लेता हूं differentiating with respect to y, ठीक है, लिखना जरूर, sorry with respect to x कर रहे हैं हम, y नहीं। लेफ्ट हैंड साइड बन जाएगा dy by D x, ठीक है, दिस इज इक्वल टू, अब मैंने इसको u और v लिया है, सर ये uv वाला बताइए। देखिए अगर दो फंक्शन के बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, फार्मूला क्या है, first function as it is, differentiation of second, बिल्कुल ठीक है, उसके बाद second as it is, first function का डेरिवेटिव। तो मैं इसको ए एक्स प्लस बी को एज इट इज ले लेता हूं, ब्रैकेट के अंदर रखा और डिफ्रेंशिएशन करूंगा सबसे पहले मैं किसका, सी एक्स प्लस में डी का, ये लीजिए मैंने कर दिया प्लस का साइन, फिर सी एक्स प्लस डी को ना एज इट इज लिख दूंगा पावर टू को, और डिफ्रेंशिएशन करने वाला हूं मैं किसको, ए एक्स प्लस में बी को, ठीक है। देखिए क्या आता है। तो स्टेप वन क्या कह रहा है, हमारा ये वाला एज इट इज आएगा, इसमें कोई भी इशू नहीं, लीजिए मैंने लिख दिया। अब ये पावर आ जाएगी बाहर और ये सी एक्स प्लस डी है ना, ये टू की पावर माइनस वन आ गया। अब ये जो बेस है ना, इस बेस का डेरिवेटिव यहां मैं मल्टीप्लाई करूंगा सी एक्स प्लस डी, जो कि सी आएगा। इस केस में क्या होगा, ये वाला एज इट इज आ जाएगा c x plus d whole power two, और इसका डेरिवेटिव करूंगा तो यहां से ए आएगा। सर ये बी क्यों हो गया, एक्चुअली में बी तो कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा। चलिए सिंप्लीफाई करके देखते हैं कितना आता है। ये वाला बना ए एक्स प्लस में बी और यहाँ पे टू और वन पावर यानी कि सी एक्स प्लस में डी, और ये आप इसका डेरिवेटिव करोगे तो मल्टीप्लाई सी, और यहाँ पे सी यानी कि ये वाली टर्म बनी c x plus d whole power two और यहाँ पे ए। अगर आप नोट करें तो इस केस में ना कॉमन है, सी एक्स प्लस डी को अगर दोनों में प्रेजेंट है तो मैं इसको कॉमन ले लेता हूं। इसको मैंने सी एक्स प्लस डी को कॉमन ले लिया, ठीक है। तो देखिए यहां से टू और सी है ना, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, टू ए सी को इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो टू ए सी एक्स बन गया, टू सी को बी के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो टू बी सी बन गया, और यहाँ पे प्लस का साइन, एक चीज बाहर चलेगी, अब ए अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो ए सी एक्स प्लस में ए डी बनेगा। इसको लास्ट करते हैं, ये दोनों आप देखो सेम है, अगर लाइक टर्म है तो इनको ऐड कर देते हैं। ये बन जाएगा मेरे पास three A C x plus में ये एज इट इज आएगा टू बी सी प्लस में A D as it is आएगा। अगर आपका भी आंसर ये आता है देन इट इज करेक्ट. लीजिए मैंने लिख दिया, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं। वेल, इसमें जो लग रहा है ना फार्मूला वो क्वोशेंट रूल का लग रहा है। ये फार्मूला था, ये फार्मूला क्या था आपको याद दिलाता हूं। कहता है डिनोमिनेटर को का स्क्वायर कर दो, फिर denominator as it is, first का डेरिवेटिव निकालो, माइनस का sign, first as it is, denominator का डेरिवेटिव। तो मैं करने क्या वाला हूं, इसको y के बराबर मैंने ले लिया, राइट। तो पहले डिफ्रेंशिएट करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं तो ये तो हो जाएगा, डिफ्रेंशिएट लिखना पड़ेगा विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो ये बन जाएगा dy upon d x. तो इसमें मैंने क्या करा है, सी एक्स प्लस डी है ना, इसको एज इट पावर रख दी। अब मैं सी एक्स प्लस डी को नहीं टच कर रहा, ऊपर क्वोशेंट रूल लगा रहा हूं, इसका डेरिवेटिव पहले कर रहा हूं, यानी कि differentiation of a x plus b, ठीक है। उसके बाद माइनस का साइन, फिर मैं ए एक्स प्लस बी को ना एज इट इज रख रहा हूं, यानी कि न्यूमरेटर को, और डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव रखने वाला हूं, यानी कि ये हो जाएगा सी एक्स प्लस में डी, ठीक है। फिर क्या करेंगे, चलो सिंप्लीफाई करते हैं। डिनोमिनेटर में मेरे पास रहेगा सी एक्स प्लस डी, इसमें कोई इशू नहीं है, इसको एज इट इज रख दिया मैंने सी एक्स प्लस में डी, ठीक है। अब ये नोट करना, इसका डेरिवेटिव ए हो जाएगा। सर कैसे, बी का तो जीरो बन रहा है, ए एक्स का ए आएगा। इस केस में देखते हैं, ये वाला ब्रैकेट एज इट इज रहेगा, बिल्कुल ठीक है। इसका डेरिवेटिव है ना वो सी आ जाएगा, भाई डी का तो जीरो हो जाएगा। इसको चलो सिंप्लीफाई करते हैं, ए को अंदर मल्टीप्लाई किया, ए सी एक्स प्लस में ए डी हो गया, ठीक है। इस सी को अंदर मल्टीप्लाई करूंगा तो ए सी एक्स माइनस का बी सी हो जाएगा, क्योंकि माइनस बाहर है। अगर मैं डिनोमिनेटर में देखूं c x plus d whole power two, अब देखो ये कैंसिल हो रहा है और इसको प्लस और माइनस कट कर दूं तो मेरा वाई डैश जो है वो ऊपर आया ए डी माइनस में b c divided by c x plus d. I hope आपको क्लियर होगा, इसकी पावर टू है। सो दिस इज आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ओके, क्वेश्चन सिक्स्थ का है ना वो कर लेते हैं। कहता है डेरिवेटिव निकालो। इसको मैं थोड़ा रीराइट लिख लेता हूँ, वाई को ले लिया मैंने। भाई पहले मैं क्या लेता हूँ, न्यूमरेटर में अगर एलसीएम ले लेता हूँ तो ऊपर बन जाएगा x प्लस वन और नीचे ये x था। फिर इसका भी अगर मैं एलसीएम ले लेता हूँ तो यहाँ पे भी x एलसीएम लेने पे ये x माइनस वन बनेगा।
इसको रीराइट मैंने इसलिए लिख करा है क्योंकि ये दोनों कैंसिल होके ना बड़ी सिंपल उसमें बन जाएगा x प्लस में वन और x माइनस वन। अब इसका डेरिवेटिव निकालते हैं। देखिए मुझे लिखना पड़ेगा differentiating with respect to x, ठीक है। तो आपको पता है भाई इसको तो dy by D x लिख देते हैं, और यहाँ पे जो लग रहा है ना वो प्रोडक्ट रूल नहीं लग के क्वोशेंट रूल लग रहा है। याद दिलाता हूँ आपको क्वोशेंट रूल क्या था। ये था डिनोमिनेटर का स्क्वायर, उसके बाद denominator as it is, numerator का डिफ्रेंशिएशन, माइनस का sign, numerator as it is, denominator का डेरिवेटिव। तो मैं क्या करने वाला हूं, सबसे पहला काम है x माइनस वन का मैं स्क्वायर कर दिया डिनोमिनेटर का, फिर जो x माइनस वन है ना इसको एज इट इज लिखा और न्यूमरेटर का डेरिवेटिव करूंगा यानी कि x प्लस वन, ठीक है, माइनस का साइन। फिर क्या करने वाला हूं, मैं न्यूमरेटर को एज इट इज लिखूंगा और डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव करूंगा यानी कि x माइनस वन। चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। इसको तो y डैश लिख सकता हूं शॉर्ट फॉर्म में, ये वाला ब्रैकेट एज इट इज आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। X प्लस वन का डेरिवेटिव करूंगा तो x का डेरिवेटिव वन होता है, y का जीरो, तो इस पूरे ब्रैकेट से वन आ गया। सिमिलरली इस ब्रैकेट को मैं एज इट इज लिखने वाला हूं, ये लिख दिए। अगर मैं इसको डेरिवेटिव करूंगा तो वन आया, डिनोमिनेटर में जो है वो मेरा x माइनस वन का होल स्क्वायर रहेगा। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, x minus one minus x minus one, अगर आप बाहर मैं नेगेटिव है तो चेंज हो जाएगा। अगर आपने नोट करा, इसको मैं दूसरी इंक से कट करके दिखाता हूं आपको। देखिए माइनस का माइनस प्लस का कैंसिल हुआ तो माइनस टू और x माइनस वन का होल स्क्वायर। अगर आपका ये आंसर आता तो बिल्कुल ठीक है, ये मेरा डेरिवेटिव है। डन। चलिए सेवंथ क्वेश्चन की बात करते हैं, ये भी काफी मजेदार क्वेश्चन है। इसमें भी रूल तो भैया क्वोशेंट रूल लग रहा है, इसका डेरिवेटिव बार बार लग रहा है। और यहां पे जो इसको मैं y के बराबर ले लेता हूं, इसको y के बराबर लेने का मतलब एक तरीका, सर नहीं ले तो y के बराबर तो भी ठीक है, बट एक सीक्वेंस बन जाती है, सही तरीका हो जाता है। यहां पे मैं लिखूंगा differentiating with respect to x, ठीक है। लेफ्ट साइड में लिखूंगा dy by D x. अब देखिए जो डिनोमिनेटर है ना, क्योंकि आपको पता है इसका जो फार्मूले में नीचे डिनोमिनेटर का स्क्वायर आता था, तो डिनोमिनेटर का स्क्वायर करूंगा तो ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी, इसका स्क्वायर आएगा, ठीक है। फिर यहां पे आता था denominator as it is numerator का स्क्वायर माइनस में numerator as it is denominator का डेरिवेटिव। तो देखिए मैं क्या लिखने वाला हूं, जो डिनोमिनेटर है ना उसको तो एज इट इज लिखने वाला हूं, ये लिख दिए मैंने, लिख दिया।
और अगर मैं वन है ना इसका डेरिवेटिव लिखूँगा तो आपको पता भाई वन का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा। फिर क्या करूँगा, वन को एज इट इज लिख दिया मैंने, और यहाँ पे मैं डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव लिखूँगा, तो मैंने इसको लिख दिया पहले, करेक्ट। ये अगर जीरो बन जाता है तो होल ब्रैकेट जीरो बन गया, ठीक है। यहाँ पे इसका डेरिवेटिव किया तो ये तो वन है, मल्टीप्लाई टू ए एक्स प्लस में बी बनेगा। सर क्यों? क्योंकि सी तो कांस्टेंट है, ये जीरो बन जाएगा, और मेरा नीचे जो है वो बन गया ए एक्स स्क्वेयर प्लस में बी एक्स प्लस में सी होल स्क्वेयर। चलिए आंसर सीधा लिख देता हूं, यानी कि वाई डैश क्या बन गया, माइनस का साइन बाहर, टू ए एक्स प्लस में बी, और डिनोमिनेटर में मेरा लिख दिया यहाँ पे मैंने a x square plus b x plus में सी होल पावर टू। अगर आपका भी ये आंसर आता है देन इट इज करेक्ट. बात बनी। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। अगेन इजी क्वेश्चन है। देखिए अगेन बात तो वही घुमा फिरा के सब में क्वोशेंट रूल लग रहा है। तो सर क्या करने वाले हैं, इसको मैं ले लेता हूं y के बराबर, बिल्कुल ठीक है, ये ले लिया। अब मैं यहां पे लिख देता हूं differentiating with respect to x। अगर इसको मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूं तो देखिए क्या बन जाएगा, लेफ्ट साइड में बन जाएगा dy by D x. Denominator है ना, उसको मैं बिल्कुल स्क्वेयर करूंगा तो बी एक्स स्क्वेयर प्लस में क्यू एक्स प्लस में आर, इसका होल स्क्वेयर करा, ठीक है। अब ये डिनोमिनेटर को एज इट इज लिखूंगा पहले, और इसके बगल में ना न्यूमरेटर का मैं करूंगा ए एक्स प्लस बी है ना, इसका करूंगा डेरिवेटिव, ठीक है भैया, यानी कि ए एक्स प्लस बी का डेरिवेटिव आ जाएगा, राइट। आगे बताता हूं क्या आएगा, इसको मैं इरेज कर देता हूं, माइनस का साइन, ठीक है। अब मैं करूंगा न्यूमरेटर को एज इट इज, ठीक है, मैंने लिख दिया, और डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव, ये लीजिए मैंने डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव लिखा, ये बन गया पी एक्स स्क्वेयर प्लस में क्यू एक्स प्लस में आर, ठीक है। फिर क्या करने वाले हैं, अगर आप नोट करो डिनोमिनेटर को तो मैं छेड़ ही नहीं रहा, इसको एज इट इज लिख देता हूं, यानी कि कोई मेरे को डिफरेंस यहां पे आएगा नहीं। ऊपर वाले को सिंप्लीफाई करता हूं, इसको मैं एज इट इज लिख देता हूं। क्यों लिखा हूं, क्योंकि ये तो मल्टीप्लाई हो रहा है, बिल्कुल ठीक है यहां तक। फिर ये जो नंबर है ना, इसका डेरिवेटिव करूंगा तो ए आएगा, करेक्ट। इसको मैंने एज इट इज लिख दिया, ए एक्स प्लस बी, बिल्कुल ठीक है। फिर ये वाले का डेरिवेटिव करूंगा तो देखिए क्या आएगा, टू आगे आ जाएगा, ये बन जाएगा टू पी एक्स प्लस में क्यू, डन। अब एक ही स्टेप बचा, इनको मल्टीप्लाई कर लेते। देखिए नेक्स्ट बन जाता है, इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ए को मैं इस पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये बन जाए। पहले तो डिनोमिनेटर को मैं एज इट इज लिख देता हूं, डिनोमिनेटर इस केस में बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा, ये आंसर तक यही चलेगा, ठीक है। इस ए को मल्टीप्लाई करते हैं, ये हो जाएगा A P X square plus में इसके साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो ए क्यू एक्स प्लस में ए आर, ठीक है। अब इस ए एक्स को इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस लग जाएगा, माइनस में two A P X plus minus का ए क्यू, ठीक है। अब बी को मल्टीप्लाई करेंगे तो minus two B P X और माइनस में बी क्यू। अब लाइक टर्म को ढूंढते हैं, देखिए ये अगर आपने ध्यान दिया तो ये वाला आपने, मैंने भूल गया हूँ, ए एक्स वाला और टू पी वाला, ये बन जाएगा two A P X square. Clear हुई बात, क्योंकि एक्स यहाँ पे दो बार है तो ये दोनों लाइक टर्म हैं। तो मैं क्या करने वाला हूं, सिंप्लीफाई करूंगा तो माइनस का ए पी एक्स स्क्वायर आया, ठीक है। फिर आगे देखते हैं क्या आता है, ये ए क्यू एक्स प्लस का है और अगर आप नोट करो ये वाला भी आप नोट करो, यानी कि एक्स की टर्म है, तो इन दोनों टर्म्स को मैं एक साथ लिख देता हूं। ये टर्म्स क्या हो जाएगा, प्लस में A Q X minus two B P X, X वाली लिख दी। ये जो ए आर है ये ए क्यू है और बी क्यू है, यानी कि इनको भी एक साथ लिख देता हूं। ये क्या बन जाएगा, प्लस में ए आर और यहां से आ जाएगा, अगर आप नोट करो यहां से आ जाएगा माइनस का ए क्यू माइनस का बी क्यू, यानी कि अगर आप यहां तक भी छोड़ देते हो देन ये बिल्कुल करेक्ट होगा और ये हमारा आंसर आ गया डेरिवेटिव जो हमें निकालना था। डन। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की बात करते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, ये बिल्कुल उसका अपोजिट है। भैया मैंने इसको y ले लिया, इसमें पी एक्स स्क्वेयर प्लस में क्यू एक्स प्लस में आर और ये डिवाइडेड बाय नीचे है ए एक्स प्लस में बी। मैं यहां पे करने वाला हूं differentiating with respect to x, right. तो लेफ्ट हैंड साइड हो जाएगा dy by D x और राइट साइड में क्वोशेंट रूल लग रहा है, तो जो डिनोमिनेटर है ना उसका मैं स्क्वायर लिख देता हूं ए एक्स प्लस में बी का होल स्क्वायर, ठीक है। डिनोमिनेटर को मैं एज इट इज लिखने वाला हूं, ये लिख दिया मैंने, और मैं न्यूमरेटर जो है ना उसका डेरिवेटिव निकालूंगा, यानी कि पी एक्स स्क्वायर प्लस में क्यू एक्स प्लस में आर, राइट, माइनस का साइन। आगे चलते हैं। अब मैं क्या करने वाला हूं, ये जो है ना न्यूमरेटर इसको एज इट इज लिख देता हूं, यानी कि पी एक्स स्क्वायर प्लस में क्यू एक्स प्लस में आर और डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव लिख देता हूं। तो देखिए ये मेरा बन जाएगा ए एक्स प्लस में बी। चलिए सिंप्लीफाई करते हैं। नेक्स्ट जब सिंप्लीफाई करते हैं तो डिनोमिनेटर को तो मैं टच भी नहीं कर रहा, A X plus B as it is लिख दिया। डन।
इसको भी एज इट इज लिख देते हैं, ये हो गया ए एक्स प्लस में बी, और इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ये बन जाएगा यहां से टू पी एक्स प्लस में क्यू और आर का जीरो बन जाएगा। डन। यहां देखते हैं, इसको एज इट इज लिख दिया मैंने, यानी कि पी एक्स स्क्वेयर प्लस में क्यू एक्स प्लस में आर और इसका बन जाएगा ए। तो यहां तक भी लिखो तो फुल मार्क्स मिलेंगे, लेकिन मैथ्स में कहते हैं भाई सिंप्लीफाई कर देना, जो ऐड हो रहा है मल्टीप्लाई हो रहा है उनको कर देना। तो चलिए वो कर देता हूं। डिनोमिनेटर में तो इसको मैं कुछ करना ही नहीं, ऊपर बताता हूं। ये ए एक्स इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो ये बन जाएगा two A P X plus में two A Q X, right. फिर ये जो देखिए एक्स स्क्वेयर बनेगा ये, डन, क्योंकि टू है ए है पी एक्स स्क्वेयर बन गया। अब ये बी मल्टीप्लाई होगा, बी इसके साथ हो जाएगा तो ये हो जाएगा two P B X plus में बी क्यू। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ये ए इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो A P X square minus A Q X minus A R. अगर इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो मेरे पास क्या आएगा, देखिए ये ए पी एक्स स्क्वेयर और यहां पे ए पी एक्स स्क्वेयर में से एक चला जाएगा तो ये बना ए पी एक्स स्क्वेयर, ठीक है। ये दोनों एक term two A Q X, ये ए क्यू एक्स माइनस का है, और ये यानी कि इन दोनों को सिंप्लीफाई करूंगा तो क्या बनेगा, ये प्लस का ए क्यू एक्स बचेगा और यहां से बचेगा प्लस में टू पी बी एक्स, यहां से मेरे पास बचेगा बी क्यू और यहां से मेरे पास बचेगा ए आर। अगर आप ऊपर भी छोड़ते तो भी ठीक था। और ये मेरा बन गया ए एक्स प्लस में बी का होल स्क्वायर, ये मेरा है d y by d x जो हमसे पूछा गया था। So this is answer. Clear हुई बात। चलिए क्वेश्चन टेंथ की बात करते हैं, ये और भी इजी है। इस क्वेश्चन को मैं रीराइट ले लेता हूं, भैया x की पावर फोर है ना, इसको मैं इस तरह से लिख लेता हूं, डन। और ये एक्स स्क्वायर है ना, इसको भी मैं इस तरह से लिख लेता हूं, ऊपर पावर जाएगा, और ये है प्लस में कोस एक्स। अब मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूं, यानी कि यहां पे लिख रहा हूं differentiating with respect to x, तो मेरा लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगा d y by d x, ठीक है। अब ये देखिए ए तो कांस्टेंट है, ये जो माइनस फोर है ना ये यहां पे आ गया और x की power minus four minus one, ठीक है। सिमिलरली ये माइनस टू जो है ये बाहर आ जाएगा, x की power minus two minus one, और ये कोस एक्स का होता है माइनस का साइन एक्स, डन। देखिए नेक्स्ट क्या करने वाला हूं, ये बन जाएगा माइनस का फोर ए एक्स की पावर माइनस फाइव, ये बन जाएगा प्लस में टू बी एक्स की पावर माइनस थ्री, ये बन जाएगा माइनस का साइन एक्स। अगर मैं माइनस पावर नीचे ले जाऊंगा तो भी ठीक है, अगर ये लिखता हूं देन ऑल्सो करेक्ट, यानी कि मेरा बन जाएगा टू बी एक्स की पावर थ्री और इसको मैं एज इट इज लिख देता हूं। अगर आपका आंसर ये आता है देन इट इज करेक्ट। बात बनी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए क्वेश्चन इलेवन करते हैं, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। मैंने इसको y के बराबर ले लिया, ठीक है, और ये जो रूट एक्स है ना, इसको आप एग्री कर रहे हो कि भैया ये तो एक्चुअल में x की पावर वन बाई टू ही तो होती है, राइट। अब मैं इसको करने वाला हूँ डिफरेंस, ये लिखना जरूरी होता है differentiating with respect to x, ठीक है। तो मेरा लेफ्ट हैंड साइड बन जाएगा d y by d x, okay. और ये देखिए क्या बनेगा, ये पावर बाहर आगे आ जाती है, ठीक है, और जो पावर है ना x की, उसमें से एक मैं कम कर दूंगा और टू का डेरिवेटिव अगर आप करोगे तो जीरो आ जाता है, ठीक है। तो अब इसको मैं कट करना समझाता हूं। कट करना देखिए कैसे, ये टू वन जा टू टू जा कैंसिल हुआ तो मेरे पास बना टू एक्स की power minus one by two. अब भैया माइनस पावर को पॉजिटिव बनाना है तो डिनोमिनेटर में ले जाओ, यानी कि two power x one by two, और ज़्यादा से ज़्यादा आप ये रूट लिख सकते हो। अगर आपका भी आंसर ये आता है देन इट इज़ करेक्ट. बात बनी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ चलते हैं। वेल, ये भी काफ़ी, मैं तो अक्सर ये कहता हूँ इसको y लेके कर लो, थोड़ा सा इजी रहेगा आपके लिए। इसको मैंने y कंसिडर कर लिया। अब हमसे कह रहा है कि भैया डेरिवेटिव निकालो, तो मैं इसमें लिखूंगा differentiating with respect to x, और ये हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में dy by D x, और राइट हैंड साइड में जो है ना, आपको याद दिलाता हूं, देखिए x की पावर n का करते थे तो आप खुद कह रहे हो कि सर आगे n आ गया और एक पावर कम होती थी, ये होता था। अब होगा तो इसमें भी यही, बस एक नई चीज बताऊंगा आपको। ये पावर आगे आ गई और एक पावर जो है ना वो आप कम कर दोगे, और लेकिन ये जो बेस है ना वो आप यहाँ पे इस बेस का दोबारा से डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करोगे। आप बोलोगे सर आपने यहाँ तो नहीं करा, एक्चुअल में यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि इसका बेस तो x है और x का डेरिवेटिव हमें पता है वन होता है, तो वन जनरली नहीं शो करते। क्लियर? तो मुझे नई चीज क्या बतानी है कि ये कहाँ से आया। अब तो इजी हो गया, n एज इट इज आया, a x plus b whole power n minus one, और यहां पे a आ गया। अब n और a को मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो ये हो गया n a, a x plus में b और n माइनस वन। अगर आपका आंसर ये आ जाता है देन इट इज करेक्ट. तो इसमें नई चीज आपकी यही थी, क्लियर, कि इसका डेरिवेटिव मैंने, सर ये b कहां चला गया, तो कोई b तो कांस्टेंट जीरो हो जाएगा।
चलिए आगे कोशिश करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन करो। इसमें मैं क्या करने वाला हूं, इसको y के बराबर मैंने लिखा तो अब आपने नोट करा ये तो दो फंक्शन है, ये पहला फंक्शन है मल्टीप्लाई का साइन, ये दूसरा फंक्शन है। और अगर आप नोट करो ऐसे केस में एक फार्मूला था यूवी, प्रोडक्ट रूल जिसको मैं कहता था, और वो प्रोडक्ट रूल क्या था, पहला फंक्शन एज इट इज, दूसरे का डेरिवेटिव करना है, ठीक है, फिर प्लस में दूसरे वाला एज इट इज, पहले का डेरिवेटिव करना है। तो यही चीज यहाँ पे करेंगे। मैं लिख देता हूं, I will write differentiating with respect to x, तो ये हो जाएगा हमारा dy by D x, पहला फंक्शन एज इट इज, ये लो भैया ए एक्स प्लस बी है ना, ये पावर एन, इसको एज इट इज लिखा, डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं सेकंड फंक्शन का, यानी कि सी एक्स प्लस में डी का, डायरेक्ट भी कर सकता था, मैं लिख के बता रहा हूं। फिर प्लस का sign, second function as it is, इस फंक्शन को मैं एज इट इज लिख दूंगा, ये लिख दो, मैंने लिख दिया। और पहला फंक्शन का डेरिवेशन, ये मैंने पहला फंक्शन का डेरिवेशन लिख दिया, यानी कि ए एक्स प्लस में बी और होल पावर एन। अब डेरिवेटिव निकालना, देखो इसको तो एज इट इज कोई चेंज ही नहीं करना, ए एक्स प्लस में बी होल पावर माइनस, इसका डेरिवेटिव करेंगे तो ये m बाहर आएगा, ये लीजिए आ गया, और एक पावर कम हो जाएगी, बिल्कुल ठीक है, ये लीजिए कम कर दी। और पता है नई चीज क्या है, ये वाले बेस का डेरिवेटिव अलग से मल्टीप्लाई होगा, पिछले क्वेश्चन में हमने करा था ना। सिमिलरली यहां पे आ जाओ, ये वाला एज इट इज आ जाएगा, सी एक्स प्लस डी, इसको तो मैं कुछ कर ही नहीं रहा, और इस केस में एन आगे आ जाएगा। अगर एन आगे आ जाता है, एक पावर कम होगी, a x plus b minus one, और ये जो बेस है ना, इसका डेरिवेटिव अगर मैं लिखूंगा तो यहां पे मुझे इसका वापस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा डेरिवेटिव। सर फिर क्या करने वाले हो, समझाता हूं। चलिए मैंने इसको एज इट इज लिखा, a x plus b whole power n, और ये अगर आप नोट करो एम आ गया, और ये अगर आप नोट करो तो सी एक्स प्लस में डी और ये एम माइनस में वन आया, इसका डेरिवेटिव तो सी आएगा, एक्स का तो वन हो गया और डी का जीरो हो गया, तो यहां से सी आएगा। सिमिलरली ये वाला मैंने एज इट इज लिखा, c x plus d whole power है, मैं बिल्कुल ठीक है, ये एन लिख दिया मैंने, ये भी एज इट इज आ जाएगा, ए एक्स प्लस बी है ना, इसकी whole power n minus one, और ये अगर डेरिवेटिव निकालते हो इसका तो ए आ जाएगा। सर ए कैसे आएगा, एक्स का वन हो जाएगा, बी का जीरो हो जाएगा, तो ए ही बचेगा।
इन दोनों में देखो कॉमन क्या है, ये सी एक्स प्लस डी भी है यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, तो लिस्ट पावर तो ये है, तो जो लिस्ट पावर है ना इसको मैं कॉमन ले लेता हूं, यानी कि C x plus D M minus one ये है लिस्ट, इन दोनों में ये वाला लिस्ट पावर है, तो ये जो ए एक्स प्लस बी है इसकी पावर एन माइनस वन मैं बाहर ले लेता हूं। तो सर बचेगा क्या? देखिए अगर ये एन पावर में से एक चला गया तो यहां से एक बचेगा और ये सी और एम यहां से बचेगा, तो सी एम यहां पे और ए एक्स प्लस बी ये बच गया, ठीक है। सिमिलरली ये बाहर अगर चला जाता है इसमें सी एक्स प्लस डी में, तो एक एन और ए बचा, ठीक है भैया, प्लस का साइन ए एन, और यहां से एक पाव बचेगा ब्रैकेट, यानी कि ये हो जाएगा सी एक्स प्लस में डी। अगर आपका आंसर इसको अंदर मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं और इतना भी छोड़ते हो then also it is correct. बात बनी, कई केस में तो यहां तक भी करने के फुल मार्क्स मिलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन मेरे को लग रहा है सबसे इजी क्वेश्चन का इसको मिलना चाहिए खिताब। क्वेश्चन है साइन एक्स प्लस ए और हमें डेरिवेटिव नहीं, यहां सीधा लिख देता हूं differentiating with respect to x, और इसको करते हैं तो ये बन जाएगा dy by D x. और आप सबको पता है साइन का जो डेरिवेटिव है ना वैसे वो कोस होता है, लेकिन यहाँ पहले मैं समझा देता हूँ। एक्स प्लस ए का इसका डेरिवेटिव करोगे तो ये आ जाएगा कोस एक्स प्लस ए। वैसे एंगल का डेरिवेटिव दोबारा करते हैं, लेकिन आपने नोट करा एंगल का दोबारा भी करोगे तो वन ही आएगा। सर वन कैसे आएगा? एक्स का वन होता है, ए का जीरो होता है, तो ये वन ही आएगा, तो आंसर एक्स प्लस ए। अगर आपका ये आंसर आता है देन इट इज करेक्ट. चलिए फिफ्टींथ क्वेश्चन की बात करते हैं। फिफ्टींथ क्वेश्चन भी इजी है। जो क्वेश्चन है ना वो मैंने ले लिया cosec x into cot x, ठीक है। तो इसमें भैया प्रोडक्ट रूल अप्लाई करने वाले हैं, और प्रोडक्ट रूल ये कहता है कि पहला फंक्शन एज इट इज, दूसरे का डेरिवेटिव, दूसरा फंक्शन एज इट इज पहले का। तो इसको मैं लिख देता हूं differentiating with respect to x, ठीक है। तो ये बन जाएगा dy by D x, ठीक है। पहला फंक्शन मैंने ये माना है तो ये एज इट इज यानी कि cosec x as it is, और मुझे सेकंड फंक्शन को माना है कोट एक्स, तो इसका डेरिवेटिव करूंगा, ठीक है। फिर यहां पे अगर आप नोट करो प्लस का साइन आएगा, बिल्कुल ठीक है, cot x as it is और पहले फंक्शन का डिफरेंशिएशन करूंगा यानी कि कोसेक्स एक्स का। चलिए इसको करते हैं। कोसेक्स एक्स जो है ये आया as it is, cot x होता है अगर आप करो minus cosecant square x, right, ठीक है। ये जो कोट है ना इसको मैं एज इट इज लिखा, कोसिकेंट का होता है अगर आप एग्री करो ये होता है minus cosec x into cot x x.
अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करता हूं, देखिए क्या बनता है, ये दोनों को करूंगा तो माइनस कोसेक क्यूब एक्स बन गया, यहां से ये दोनों पावर टू हो जाएंगी तो ये हो जाएगा कोट स्क्वेयर और यहां से आ जाएगा कोस एक्स एक्स। अच्छा आप बोलो सर ये प्लस था, एक्चुअल में ये प्लस माइनस बन जाता है क्योंकि यहां पे मेरे पास माइनस है। अगर आपका आंसर कॉमन ले सकते हो, लेकिन अगर आपका आंसर ये भी आता है देन इट इज करेक्ट. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, क्योंकि लेंथी वीडियो बन जाएगा, अगले वीडियो में कर लेते हैं। Thank you very much.